सो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। तो इस वीडियो में जो मैं बात करने वाला हूँ ये आपका जो है छोटा सा ही टॉपिक है IYDP international year of disabled persons, ठीक है। तो ऐसी जो है जितने छोटे छोटे टॉपिक्स हैं वो मैं आपको क्लियर कराऊंगा। आपकी जो अभी मल्टीपल डिसेबिलिटीज वाली जो वीडियो है, लास्ट आपकी डिसेबिलिटी रह रही है, उसमें जो है अभी उसकी पीपीटी बनने में टाइम लग रहा है। तो अभी जो है मैं आपको ऐसे जो छोटे टॉपिक्स हैं जो आपके मैं आगे भी पढ़ाऊंगा आपको और अभी भी पढ़ा रहा हूँ, तो मल्टीपल डिसेबिलिटीज़ की वीडियो जल्दी आएगी। तो इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो international year of disabled persons IYDP, ठीक है। तो ये इसकी फुल फॉर्म भी आप इंपॉर्टेंट याद रख सकते हो, एग्जाम्स में आ सकती है, ठीक है। तो इसके बारे में जो है आपको बताता हूँ मैं। तो international year of disabled person जो ये दिया था given by UNESCO, U N E S C O, और यूनेस्को की फुल फॉर्म मैंने आपको दे रखी है, United Nation Educational Scientific and Cultural Organization. ये आपका एग्जाम में आ सकता है। और ये जो आपका IYDP है ये यूनेस्को ने जो है 1981 में जो है दिया था, ये आपको याद रखना है। तो ये यूनेस्को ने जो IYDP international year of disabled persons ये कब दिया था, ये 1981 में, और यही आपका इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। एक आई, IYDP की फुल फॉर्म आपको याद रखनी है, एक आपको यूनेस्को की फुल फॉर्म याद रखनी है। और यूनेस्को, यूनेस्को, यूनेस्को का जो फाउंडेड ईयर है वो कौन सा है, 1945, ये भी जो है आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है, ये एग्जाम में आ सकता है। और यूनेस्को की फुल फॉर्म भी आ सकती है। तो इसमें मैंने आपको दो तीन चीजें इंपॉर्टेंट टर्म बता दी है। एक international year of disabled persons की आपको फुल फॉर्म याद रखनी है, IYDP की, ये एग्जाम में आ सकती है। दूसरी गिवन बाय यूनेस्को 1981, यूनेस्को ने जो है 1981 में जो है ये international year of disabled person जो है आपका घोषित किया था। और यहाँ पे जो है जो यूनाइटेड नेशन जो आपकी फुल फॉर्म है ये मैंने आपको बता दी है। आगे बताता हूँ, it was its thirty first session, जो ये सेशन था कौन सा था, थर्टी फर्स्ट सेशन था by resolution 31 by 123 adopted on 16 December 1976 that the United Nations General Assembly proclaimed that the year 1981 International Year of Disabled Person with the theme of full participation. तो ये चीज आपको याद रखनी है कि जो इसका जो थीम है ये आपको याद रखना है। एग्जाम में इससे क्वेश्चन आ सकता है कि उन्होंने क्या थीम दिया था, और ये जो है थर्टी फर्स्ट सेशन था, रिजोल्यूशन 31 बाय 123 था, और 16 दिसंबर 1976 को महासभा ने पूर्ण भागीदारी विषय के साथ जो है अपने 1981 को विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय जो दिवस है वो जो है वर्ष जो आपका है वो घोषित कर दिया था। तो ये आप याद रखना, ये इंपॉर्टेंट टर्म है। और कुछ और इंपॉर्टेंट टर्म है आपकी इससे रिलेटेड, तो उसमें जो है इसके बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या थे आपके जो रखे गए थे जनरल असेंबली में रिजोल्यूशन में 31 बाय 123 में। तो helping disabled persons in their physical and psychological adjustment to society. इन्होंने क्या है एक हेल्पिंग कर रहा था कि जो डिसेबल्ड पर्सन है उनको जो है ये फिजिकल बॉडी में फिजिकल एस्पेक्ट में और साइकोलॉजिकल मनोवैज्ञानिक, ठीक है, उस एस्पेक्ट में जो है ये हेल्प कर सके।
दूसरा है आपका promoting all national and international effort to provide disabled person with proper assistance. Disabled persons को प्रॉपर असिस्टेंस प्रोवाइड करना, ट्रेनिंग प्रोवाइड करना, केयर, गाइडेंस और उनको पूरी अपॉर्चुनिटी देना कि वो जो है उनका फुल इंटीग्रेशन हो सके सोसाइटी में, फुल आपका इंटीग्रेशन हो सके। तो ये जो है इन्होंने सेकंड ऑब्जेक्टिव था इनका। थर्ड था आपका encouraging study and research project design to facilitate the practical participation of disabled persons in daily life. तो एनकरेजिंग करना किस चीज़ को, स्टडी को और रिसर्च प्रोजेक्ट को, ताकि वो जो डिज़ाइन है, प्रैक्टिकल पार्टिसिपेशन है डिसेबल पर्सन्स की, वो हो सके। तो ये जो है ऑब्जेक्टिव था। फोर्थ ऑब्जेक्टिव था आपका educating and informing the public, educate करना और पब्लिक को सामाजिक राइट्स के बारे में बताना, ठीक है, ताकि वो जो है एक हर एस्पेक्ट में इकोनॉमिकली, सोशली और पॉलिटिकल लाइफ में जो है पार्टिसिपेट कर, कर सके। एजुकेट करना और इन्फॉर्म करना पब्लिक को, ये फोर्थ ऑब्जेक्टिव था। और फिफ्थ ऑब्जेक्टिव था promoting effective measures for the prevention of disability and और the rehabilitation of disabled persons, ठीक है। तो इन्होंने क्या करा था कि फिफ्थ इनका ऑब्जेक्टिव था कि प्रमोट कर सके effective measures for the prevention of disability and the rehabilitation of disabled persons. ये चीज़ आपको मैंने बता दी, ये सारे जो हैं आपके ये पांच ऑब्जेक्टिव हैं, तो आपको उनको अच्छे से लिख लेना है, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ भी सकते हैं कि क्या ऑब्जेक्टिव लिया गया था, ठीक है, क्योंकि कई बार जो है साइकोलॉजिकल इस तरीके से जो पैडागोगी की जो टर्म है वो जो है एग्जाम में पूछ ली जाती है। पहला ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, चौथा ये है, पांचवा ये है। आगे चलते हैं, प्रोजेक्ट की बात करते हैं कि इनके जो प्रोजेक्ट थे यूनेस्को के रेगुलर प्रोग्राम जो थे relating to international of disabled persons के, उस टाइम पे जिस वर्ष में इन्होंने घोषित किया था उस टाइम पे इनके क्या प्रोजेक्ट थे IYDP को लेकर। तो पहला था स्पेशल एजुकेशन। तो कोई भी अगर आपसे पूछे कि जो स्पेशल एजुकेशन का प्रोजेक्ट है वो पहले कहाँ लाया गया था, तो वो याद रखना आप IYDP के अंदर जो है आपका लेकर आया गया था स्पेशल एजुकेशन। यूनेस्को ने जो है IYDP को आपका 1981 को जो घोषित किया था वो डिसेबल्ड पर्सन्स का ईयर था। Educating for disabled persons should be regarded as a fundamental means rural life and full development of the personality of ensuring quality, full participation in all aspects of social and culture. तो यूनेस्को के जो प्रोजेक्ट के अंदर क्या था, स्पेशल एजुकेशन इंक्लूड था, ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। और दूसरा जो है प्रोजेक्ट आपका वो था physical education and sport for handicap person, ये जो है इनका दूसरा प्रोजेक्ट था, ये चीज आप याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यूनेस्को के जो प्रोजेक्ट थे IYDP को लेकर वो ये दो प्रोजेक्ट थे, ये चीज आपको याद रखनी है, एग्जाम में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको जो है अभी तक ये चीजें बता दी हैं। सबसे पहले आपका international year of disabled person बताया, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पे मैंने आपको फाउंडेड ईयर जो है बता दिया कि 1981 में जो है इन्होंने इसको वर्ष को IYDP घोषित किया था। फिर जो है मैंने आपको फाउंडेड ईयर बताया, फिर मैंने आपको इसके बारे में बताया कि कौन सा सेशन था और किस सेशन में कौन से टाइम पे डेट पे इन्होंने जो है इसको international year of disabled person जो है इन्होंने घोषित किया। फिर मैंने बेसिक ऑब्जेक्टिव बताया आपको पांच, ये आपको याद रखने।
इसके बाद मैंने आपको प्रोजेक्ट बताए, दो प्रोजेक्ट, एक आपका ये है फिजिकल एजुकेशन वाला और दूसरा जो है स्पेशल एजुकेशन वाला। अब आगे जो है इसके अंदर एक चीज बताता हूँ, आगे जो है एक चीज बताता हूँ, ओ डेल डेस लिमिट्स, इसका क्या मतलब है? तो एग्जाम में ये आ सकता है, पूछ सकते हैं कि ओ डेल लेस लिमिट्स का क्या मतलब है। तो बियॉन्ड द बाउंड्स, इसका मतलब है beyond the bounds is the title of an audio visual presentation. ये क्या है, एक टाइटल है ऑडियो विजुअल प्रेजेंटेशन का for the prevention of handicap, ताकि जो हैंडीकैप का प्रिवेंशन किया जा सके, एजुकेशन से रिलेटेड और social rehabilitation, made up slide from various countries. तो जिस टाइम पे IYDP का प्रोग्राम आया था तो उस टाइम पे इस चीज को बताया गया था, तो ये इंपॉर्टेंट मेरे को लगा तो मैंने आपको इंपॉर्टेंट टर्म बता दी। आगे है तो इनोवेशंस इन स्पेशल एजुकेशन की बात करते हैं, तो special education activities in 1981 also included the production of new number of new studies. तो जिस टाइम पे स्पेशल एजुकेशन एक्टिविटीज इंक्लूड करी गई 1981 में, उस टाइम पे क्या है, नंबर ऑफ न्यू स्टडीज और पब्लिकेशन और ऑडियो विजुअल मटेरियल, ठीक है, ये जो है लाई गई। A case in point was innovation and practical application in special education, a slide presentation accompanied by a commentary in English, French, Spanish and Arabic on examples of practices which are well suited to the education needs of handicapped children and young people. तो उस टाइम पे क्या है कि प्रैक्टिकल एप्लीकेशन जो स्पेशल एजुकेशन में ली जा रही थी उसके लिए एक स्लाइड प्रेजेंटेशन जो है की गई, जिसमें जो है तरह जगह जगह से कमेंट्री हुई, इंग्लिश में हुई, फ्रेंच में हुई, स्पेनिश में हुई और अरबिक में हुई। तो जगह जगह से जो है एग्जाम्पल लिए गए। तो इसमें इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल क्या है, पहला इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है कि इंडिया से क्या ली गई, एजुकेशन ऑफ स्पास्टिक चिल्ड्रन और टुवर्ड्स टोटल एजुकेशन। तो ये जो है दो आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है, ये आपके दो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एग्जाम्पल जो इंडिया से लिए गए थे और वही जो है एग्जाम में आ सकता है, एजुकेशन ऑफ स्पास्टिक चिल्ड्रन और टुवर्ड्स टोटल एजुकेशन, ये जो है लिए गए थे इनोवेशन इन स्पेशल एजुकेशन में एग्जाम्पल। तो ये चीज आपको याद रखनी है। तो अभी जो है मैं आपको जो है लास्ट इससे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो क्या आया है मैं आपको वो बताता हूँ। तो ये जैसा आप देख पा रहे हैं ये आपका पीआरटी स्पेशल एजुकेटर का एग्जाम है, फर्स्ट शिफ्ट का 17/10/2021 का। Systematic efforts for human development in disability sector has started of IYDP in. तो इसमें क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि जो IYDP जो है वो कब स्टार्ट हुआ था, 1973 में, 71 में, 81 में या फिर 83 में। तो ये बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, तो इसका जो आंसर होगा वो 1981 आपको मैंने बता दिया, ठीक है। तो ये आपकी मैंने आपको बता दिया है। तो ये एक छोटा सा टॉपिक था जिसकी आपको नीड भी थी और आपसे आपकी अच्छी प्रिपरेशन भी होगी इसके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। तो इसमें जितनी मैंने आपको इंपॉर्टेंट टर्म बताई है तो वो आप जो है लिख लेना, ठीक है। बाकी अभी मिलते हैं जब तक नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में बाकी अभी इतना ही, ठीक है। बाकी अगर किसी को कोई भी अगर क्वेरी है किसी चीज़ के रिगार्डिंग तो वो मेरे को कमेंट डाउन करे और मैं आपको उस टॉपिक पर रिप्लाई करूंगा कि हाँ आपको इस टॉपिक से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी, ठीक है। जब तक जो है आप अपने फ्रेंड सर्कल में चैनल को शेयर करें और वैकेंसीज जो हैं kvs की भी आएंगी और आपकी डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन में भी आएंगी, तो प्रिपरेशन करते रहें। वैकेंसीज जब भी आएँ आपकी प्रिपरेशन अच्छी रहेगी और आप नए नए टॉपिक पढ़ते रहें। तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको पढ़ाता रहूँगा। बाकी जब तक जो है आप चैनल पे बने रहे और जब तक अगर आपको चैनल अच्छा लगता है तो आप उसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं अब तक नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय और बी प्रिपेयर फॉर एग्जाम्स। मिलते हैं अब तक नेक्स्ट वीडियो में।